जय हिंद दोस्तों, gyan sanhita में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों को आत्माओं से बात करने और उनको बुलाने के पाँच तरीके बताएँगे। इन तरीकों का प्रयोग सदियों से हो रहा है, लेकिन इन तरीकों में कितनी सच्चाई है इसका जवाब सिर्फ इन तरीकों का प्रयोग करने वाले ही दे सकते हैं। पहला तरीका है तीन पाए टेबल। इस विधि में तीन पाए वाली टेबल का इस्तेमाल किया जाता है, जो हल्का और गोल होता है। एक पाए के नीचे लकड़ी का गुटका रख दिया जाता है। इसके बाद टेबल को चारों तरफ से लोग घेर कर बैठ जाते हैं। फिर जिस व्यक्ति की आत्मा को बुलाना होता है, मिलकर उसका ध्यान करते हैं। माना जाता है कि जब आत्मा, जब टेबल के पाए अपने आप खटखटाने लगते हैं तो इसका मतलब होता है कि आत्मा का आगमन हो चुका है। इसके बाद आत्मा से प्रश्न पूछे जाते हैं, जिनका उत्तर वह टेबल को खट, टेबल को या टेबल के पाँव को खटखटा कर देती है। लेकिन इस विधि का कोई प्रमाण नहीं। ये कितनी कारगर है यह सिर्फ इसका प्रयोग करने वाले ही जानते हैं। दूसरा तरीका है ऊर्जा बोर्ड। भूतों से बात करने का ये एक जरिया है, प्लैनेट और ऊर्जा बोर्ड। ये एक दिल के आकार का दिखने वाला लकड़ी का एक टुकड़ा होता है। इसमें पीछे की ओर सभी ओर घूमने वाले पहिए लग, लगे होते हैं। इसकी नोक की तरफ एक छेद होता है जिसमें पेंसिल लगा दी जाती है। आत्मा से संपर्क करने से पहले मेज पर एक सादा कागज रखकर उसके ऊपर ऊर्जा बोर्ड को रख दिया जाता है। इसके बाद जिस व्यक्ति की आत्मा को बुलाना होता है उसके बारे में सब मिलकर ध्यान करते हैं। ऐसा माना जाता है कि जैसे ही आत्मा आ जाती है, यंत्र अपने आप चलने लगता है। आमतौर पर इस यंत्र द्वारा आत्माओं को बुलाया जाता है। आत्मा जब आ जाती है तो ऊर्जा बोर्ड में हरकत होने लगती है। आत्मा से पूछे गए प्रश्नों का जवाब वह ऊर्जा बोर्ड को हिलाकर और कागज पर पेंसिल से द्वारा लिख कर देती है। तीसरा तरीका है डॉल बॉडी। ये एक ऐसी विधि है जिसका प्रयोग प्राचीन इंडोनेशिया के लोग आत्माओं से संपर्क करने के लिए करते आ रहे हैं। इस विधि में आत्माओं से संपर्क करने के लिए ऊर्जा बोर्ड की तरह ही कुछ चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता था। आत्माओं से संपर्क करने की इच्छा रखने वाले तीन से पाँच लोग एक कमरे में होते हैं। इनमें दो लोग बांस से बने एक पुतले को पकड़कर बैठते हैं।
ऊर्जा बोर्ड में पेंसिल जहाँ बोर्ड के एक छेद में लगा दी जाती थी, वहीं यहाँ पेंसिल पुतले के निचले हिस्से में लगाई हो, लगी होती है। आत्माओं को बुलाने से पहले धूप अगरबत्ती जलाई जाती है और कुछ मंत्र पढ़े जाते हैं। कहते हैं मंत्रों के प्रभाव से आसपास से गुजर रही आत्मा पुतले में चली आती है और पुतले का वज़न बढ़ जाता है। इसके बाद सवालों का सिलसिला शुरू होता है, जिसका जवाब पुतला लिख कर देता है। इंडोनेशिया के लोगों का मानना है कि इस माध्यम से आत्माओं का आत्माओं से संपर्क करना खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि अगर पुतले से आत्मा को निकालने में कामयाब नहीं हुए तो नुकसान भी हो सकता है। इसलिए क्रिया में, इस क्रिया में व्यक्ति का निपुण होना ज़रूरी है। चौथा तरीका है, इंसान में आती है आत्मा। आत्माओं से संपर्क करने के लिए किसी व्यक्ति को माध्यम बनाकर उसमें आत्मा को बुलाया जाता है, फिर आत्मा से सवाल जवाब किए जाते हैं। इस विधि में आत्मा बोलकर या पेंसिल से लिखकर अपने जवाब देती है, लेकिन कई बार आत्मा शरीर से निकलना नहीं चाहती, ऐसे में माध्यम को बहुत कष्ट होता है। इसलिए इस विधि से आत्मा से संपर्क करते समय किसी पैरानॉर्मल एक्सपर्ट का साथ होना ज़रूरी होता है। पांचवा और आखिरी तरीका है हिप्नोटिज्म। जी हाँ, चेतन मन में आत्माओं से संपर्क करना मुश्किल है, लेकिन अचेतन मन को आत्माओं से जोड़, जोड़ा जा सकता है। आत्माओं से संपर्क होने के बाद व्यक्ति उसे अपने उससे अपने प्रश्न पूछ सकता है। लेकिन कई मामले में ऐसा भी देखा गया है कि व्यक्ति का आत्माओं से संपर्क नहीं हो पाता, लेकिन उसे ऐसा लगता है कि वह आत्माओं से बात कर पा रहा है। लेकिन हिप्नोटिज्म के एक्सपर्ट इन्हें आसानी से समझ लेते हैं, क्योंकि उनकी बातों से उनकी अपनी भावनाएं झलकती हैं। डॉक्टर बताते हैं कि जब व्यक्ति आत्माओं के आत्माओं से संपर्क में होता है तब उसकी आवाज़ बदल जाती है, जिससे रिकॉर्ड भी किया जा सकता है। इनका कहना है कि यह व्यक्ति खुद भी कर सकता है, लेकिन किसी एक्सपर्ट की सलाह से करे तो बेहतर रहता है, क्योंकि कई बार व्यक्ति बहुत डर जाता है और पर उसके मन पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। ऐसे समय में व्यक्ति को संभालने के लिए एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें और gyan sanhita के ज्ञान के दीपक को जलाए रखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.